दोस्तो, IPL स्टार्ट होने में बस एक से दो दिन का ही time बचा हुआ है ऐसे में IPL के fans को इंतेजार है IPL सर्मनी का IPL के opening सर्मनी कौन से तारीक को होने वाली है और इसका live टेली कास्ट कौन सा channel करने वाथ इस topic अ pendant आपको पूरे information देने वाले हूं साथ में यह भी बताने वाला हूं क्या इस बार इस टेडियम में दर्शक अवेलबल रहेंगे या नहीं और जो चीर लीडर्स रहते थे क्या इस बार रहने वाले हैं या फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन दबा देना त सबसे पहले बात करते हैं IPL Opening Sermony की हर साल की तरह जैसे Opening Sermony होती है तो इस बार IPL की Opening Sermony नहीं होगी BCCI का कहना है कि coronavirus coronavirus का टाइम चल रहे है जिसकी वज़य से coronavirus बढ़ सकता है तो इस बार IPL की Opening Sermony नहीं होने वाली है दूसरा और सबसे बड़ा जो अपडेट है वो है क्या इस बार स्टेडियम में दर्शक रहने वाले या नहीं तो BCCI का कहना है कि दो हपते तक तो कोई भी दर्शक अवेलबल नहीं रहने वाले तो इस बार चेयर लीडर्स अवेलबल नहीं रहेंगे इस बार नहीं रहने वाले क्योंकि कोरोना वारस का टाइम चल रहा और दूसरी बात है कि इस बार स्टेडियम में दर्शक अवेलबल रहीं रहने वाले हैं जिसकी वज़े से इस बार चेयर लीडर्स भी नहीं रहने वा अबू धाबी में पहला मैच होगा शाम को साड़े साथ बजे इंडिया में लाइव स्ट्रीमिंग इस्टार स्पोर्ट नेटवर्क करने वाला है और अगर आप मोबाइल आप में देख रहे हो तो होस्टार करने वाला है तो फ्रेंड्स यह थे IPL सेर्मेनी से जुड़े तीन बड़े अपडेट जो इस बार कंप्लीट नहीं रहने वाले हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना शेयर कर देना और कमेंट जरूर करना अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब् एस वीडियो